परम मंगलमय परात्पर अखिलेश्वर अकारण करुणा वर्णालय भक्तवांछा कल्पतरु तरिदुमिंदक पीताम्बरधारी श्री बालकृष्ण भगवान के श्रीमुख से निःसृत गीत गीता के नित्य पारायण कार्यक्रम में हम सभी समवेत रूप से समुपस्थित हैं। गीता के पांचवें अध्याय के तेईसवें श्लोक तक हम लोग चिंतन मनन कर चुके हैं और आगे हम फिर चौबीसवें श्लोक से पारायण करके चौबीसवें श्लोक का ही और कहिए तो आप जो उत्तरार्ध गीता का है समाप्ति की ओर है, उस पर हम थोड़ा सा निगाह डालेंगे कि भगवान का उपदेश क्या है हम सभी के लिए। तो आइए हम देखें। योऽन्तः सुखे रामस्तथान्तर्ज्योतिरेव यः स योगी ब्रह्मनिर्वाणं ब्रह्मभूतोऽधिगच्छति। लभन्ते ब्रह्मनिर्वाणं ऋषयः क्षीणकल्मषाः छिन्नद्वैधायतात्मानः सर्वभूतहिते रताः। कामक्रोधयुक्तानां यतीनां यतिचेतसाम् अभितो ब्रह्मनिर्वाणं वरते विदितात्मनाम्। अस्पर्शान् कृत्वा बहिर्बाह्याश्चैवान्तरे भ्रुवोः प्राणापानौ समकृत्वा नासाभ्यन्तरचारिणौ यतेन्द्रियमनोबुद्धिर्मुनियोक्षपरायणाः विगतैच्छा भयक्रोधो यः सदा मुक्तेव सः भोक्तारं यज्ञतपसां सर्वलोकं भीष्मं सुहृदं सर्वभूतानां ज्ञात्वा मां शान्तिमृच्छति। आइए देखें चौबीसवें श्लोक से लेकर के उनतीसवें श्लोक तक भगवान क्या कहते हैं। तो कहते हैं यो अंतः सुखी अंतरामा अंतरात्मता तथा ज्योतिरेव, जो ज्योतिष स्वरूप परमात्मा का अपने अंदर ही चिंतन करता रहता है, अर्थात उसी में उसका रमण करता है, बाहर के विषयों में उसका मन नहीं जाता है, जबकि आत्मा में ही उसका सदैव स्मरण चिंतन चलता रहता है। भगवान ने अनेक विधियां बताई। विगत इच्छा भय क्रोधौ, सारी इच्छाओं का, क्रोध का, लोभ का, मोह का, मद का, मत्सर का जब तक हमसे बिलगाव नहीं हो जाता तब तक आत्मा प्रकाशित नहीं होती। और आत्मा में प्रकाशित जो व्यक्ति हो जाता है उसके सारे ये दुर्गुण अपने आप नष्ट हो जाते हैं। इसलिए व्यक्ति को चाहिए कि सुहृदम सर्वभूतानां ज्ञात्वा मां शांतिमृच्छति। भगवान सबके सुहृद हैं, हमारी आत्मा ही हमारा मित्र है। इस बात को ध्यान में रखते हुए हमें सदैव आत्म प्राप्ति का प्रयत्न करना चाहिए। राधे राधे, जय श्री कृष्ण।